मेरे पास माइको बॉच का अल्टिएटर रिपेर करने आवा था इसमें मसला यह था कि इसके जो बैटरी लाइट है वो लगने रहे थी चाविया ओन करने भी नहीं और गाड़ी स्टार्ट करने को आज दी मतलब इसकी बैटरी लाइट शो भी नहीं कर रहा था में तो इसमें मैंने इसको उपन किया और इसमें खोला इसका जो रोटर है जो कोईल है जो डाइड फिलेड है यह सब मैंने चेक किया लास्ट में बस इसकी कनेक्शन भी चेक किये लास्ट में बसता है कटाउट यह कटाउट मैंने चेक किया तो इसका मसला निकला तो यह कटाउट मैंने क चिक किया तो यह खराब है अब खराब कैसा है और मैंने कैसे चिक किया है आपको बताता हूँ तो इसके लिए आपको लेना है एक बैटरी बारा ओल्ट की इसका प्लस वाला पॉइंट है इसमें मैंने लगा दिया है और ही माइनस वाला है इसमें से मैंने एक वायर निकाल दी और पलास वाले में मैंने एक बारा वोल्ट का लाइट देदी आ है माला बाराれない लाइट का कर दिए है एक वायर इजothyre दे दिये और दूसरी वायर है मालक इसको सीरीट प्लावन चालू कर सकते लिए टाच करते हुग हुआ भी है देख सकते हैं अच्छे वाला कटावड मेरे पास है तो इसे अपमें कैसे करूंगा इसके अंदर दो कार्बन बरशे पर ऑद डूसरी वाहर है नेगेटिव वाली वो उपर वाले पे टच करूंगा सिंपळी तो अभी कोई लाइट शो नहीं कर रहा है ऑके कोई लाइट शो नहीं कर रहा है डूसरी बार में क्या गरूंगा यह से पलटाओंगा जो उपर वाला बरह छिए उत्पे में यह वाली वाइब रहूँगा पलटागे और यह में टाइट की तो यह light शो कर रहा है थोड़ा D में कि ब recall कर रहा है दी में जलना चाहिए धुल जालेंगा दो क्यों सा डैरेक्ट हुआ रहता है यह अच्छा हैं कि तो यह यह से व हो करता है माटना बैसले इसे1 करन चाहिए आप और आपने चैजरी के मदब से पलटा के चेक कर सकते हैं एक साइड पर लाइट दिखाना चाहिए दूसरे साइड पर नहीं दिखाना यजिए को पलटाओ की भी लगाँ हूं तो यह ग्लो नहीं करेंगा इसको कुल नहीं कर रहा हूँ पलटाओ के लगाए तब भी ग्लो नहीं कर रहा है जबकि मेरी सीरीज चारव हुआ है इसे एक एक साइड को नहीं करेंगा दूत्रे साइड को गुलो का देख सकते हैं तो ऐसे सिंपली एक कट आउट चेक कर दखते हैं माय को बाच का ओके थैंक्स पूर वाचिंग